किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए ये टॉपिक है ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक और एक डिजीज वाला टॉपिक, ये दोनों टॉपिक जो biology का दो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में गिना जाता है, इसलिए इस टॉपिक को हम अभी पहले इसको करते फिर डिजीज वाला पोर्शन करेंगे। तो चैप्टर का नाम क्या है? Nutritional Requirement, कि शरीर को किस किस nutrition की ज़रूरत होती है उस पर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हमें खाना खाते हैं तो खाना में आपको क्या क्या मिलता है? carbohydrate मिलता है, प्रोटीन मिलता है, मिनरल्स मिलता है और विटामिन मिलता है। तो जो carbohydrate और फैट है, carbohydrate और फैट, उससे हमें क्या मिलता है? एनर्जी मिलता है। तो एक बेसिक क्वेश्चन तो यही पूछा जा सकता है कि एनर्जी प्रोवाइडिंग कंपोनेंट कौन-कौन होता है? carbohydrate और फैट। प्रोटीन क्या होता है? ये बॉडी बिल्डिंग कंपोनेंट है, ये बॉडी को बिल्ड करता है। बट अगर जो प्रोटेक्ट करता है बीमारियों से वो है मिनरल और विटामिन। मिनरल और विटामिन क्या करता है? ये प्रोटेक्ट करता है बॉडी को। तो तीनों पार्ट याद रखना है, energy giving carbohydrate and fat, body building protein और मिनरल एंड विटामिन क्या है? Protective component. अब सबसे पहले हम थोड़ा सा carbohydrate के बारे में बात करते हैं। carbohydrate के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करते हैं। carbohydrate किस किस से बना होता है? कार्बन से, हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से बना होता है। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। रेशियो देख लीजिए, कार्बन का रेशियो वन था वन, हाइड्रोजन का टू और ऑक्सीजन का वन। जैसे एक फॉर्मूला आपने देखा हो C six H twelve O six, ये एक प्रकार का carbohydrate है। Ratio one is to two is to one है ना, ठीक है। ये एनर्जी का सबसे चीप सोर्स है, सबसे चीप सोर्स है। अगर, अगर वन ग्राम ऑफ carbohydrate का ऑक्सीडेशन करे, वन ग्राम ऑफ carbohydrate का ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन करें तो कितना एनर्जी निकलेगा? 4.2 किलो कैलोरी एनर्जी लगेगा, 4.2 किलो कैलोरी। यही अगर वन ग्राम फैट रहता ना तो 9 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस होता। समझ में आया? तो फैट से ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है। अब carbohydrate का सोर्स कौन-कौन है? वीट मतलब गेहूं, राइस, मेज, बाजरा, बाजरा इंपॉर्टेंट है, पोटैटो, शुगर वीट, बनाना, ये सब एनर्जी सोर्स है carbohydrate का। और जितना एनर्जी हमारे बॉडी को मिलता है उसका 50% तो हम carbohydrate से ही लेते हैं। किससे लेते हैं? carbohydrate से लेते हैं। कितना क्लियर है ना? एक तो आपको रेशियो ध्यान रखना है, उसके बाद ये एनर्जी कितना होता है वो ध्यान रखना है, एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं, ठीक है। अब carbohydrate के टाइप्स है। पहला क्या है, कौन कौन टाइप है? मोनोसैक्राइड्स, डाइसैक्राइड्स, पॉलीसैक्राइड्स और ओलिगोसैक्राइड्स। या हम इसको पहले भी लिख सकते हैं, पोली से पहले भी लिख सकते हैं। अब मोनोसैक्राइड्स का मतलब क्या होता है?
मोनोसेक्राइड्स का मतलब ये सिंपल शुगर होता है। अगर दो मोनोसेक्राइड्स मिल जाएगा तो डाइसेक्राइड्स बनेगा, और दो से ज़्यादा, दो से दस तक मिल जाएगा तो ओलिगोसेक्राइड्स बनेगा, और दस से ज़्यादा मिलेगा, दस से ज़्यादा मोनोसेक्राइड्स मिलेगा तो पॉलीसेक्राइड्स बनेगा। ये ध्यान रखना है आपको। और मोनोसेक्राइड्स ये सिंपल शुगर होता है, इसके एग्जाम्पल कौन कौन है? Glucose C six H twelve O six. अगर ये कहाँ पे स्टोर होता है? लीवर में और मसल में स्टोर होता है। मान लो अगर आपने खाना खाया, आपके शरीर में ज़्यादा ग्लूकोज की मात्रा आ गई, तो ग्लूकोज का, ग्लूकोज जो होता है वो शरीर में ऐसा नहीं निकल जाता एक्स्ट्रा ले लिया तो वो शरीर के अंदर ही मसल और लीवर में स्टोर हो जाता है। किस फॉर्म में? ग्लाइकोजन के फॉर्म में। ये इंपॉर्टेंट है कि ग्लूकोज किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, शरीर में स्टोर होने से पहले ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है। ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज सबसे मीठा वाला, अगर आपसे पूछा गया सबसे मीठा कौन सा है तो फ्रक्टोज। उसके बाद होता है गैलेक्टोज, राइबोज, राइबोज, उसके बाद होता है डीऑक्सीराइबोज। न्यूक्लिक एसिड का कंपोनेंट है राइबोज। चलिए अब डाइसेक्राइड्स, डाइसेक्राइड्स दो, दो मोनोसेक्राइड्स के मिलके बनते हैं, के मिलने से बनते हैं, ठीक है। उसमें पहला आ गया सुक्रोज, जो हम खाते हैं, जिसको हम टेबल शुगर बोलते हैं। देखो कौन कौन मिलता है, एक ग्लूकोज और मीठा सबसे कौन होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिल जाएगा ना तो यही मिलके सुक्रोज बनाएगा। लैक्टोज कौन, लैक्टोज कहाँ पे मिलता है, दूध में मिलता है। तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये दोनों मिले जगह है ना तो इसको हम लैक्टोज बोलते हैं। और लैक्टोज को हम नेचुरल शुगर बोलते हैं, किसको नेचुरल शुगर बोलते हैं। और लैक्टोज अगर देखो लैक्टोज जो है ना उस वो दूध में मिला, वहाँ उसमें अगर लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया डाल दिया जाए ना, क्या हमने बोला कि लैक्टोज खुद किससे मिलकर बना है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज से मिलकर बना है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज। अगर उसमें, उसको हम नेचुरल शुगर बोलते हैं, अगर उसमें हम लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया डाल दिए ना तो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया क्या करता है, लैक्टोज को कन्वर्ट कर देता है लैक्टिक एसिड में, ठीक है ना। और आपको पता है एसिड खट्टा होता है, बदल देता है, जिसके कारण वो कर्ड बन जाता है, दही बन जाता है, चीज वगैरह में यही यूज होता है। उसके बाद माल्टोज, माल्टोज इसको माल्ट बोलते हैं। दो ग्लूकोज मिल जाएगा ना, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, वो माल्टोज बनाएगा। अब हम पहले ओलिगोसेक्राइड्स क्या होता है, इसमें दो से दस मोनोसेक्राइड्स मिल जाएगा ना तो ओलिगोसेक्राइड्स बोलेंगे। ओलिगो का मतलब होता है कुछ, ठीक है। डेवलप एंटीजेनिक रिकॉग्निशन डेवलप कर लेता है, एंटीजेनिक रिकॉग्निशन। अब पोलिगोसेक्राइड्स बहुत है, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, समझ, समझ में आया? सबसे पहले समझिए सेलुलोज क्या है।
देखो सेलुलोज या हेमी सेलुलोज ये दोनों मेन कंपोनेंट है प्लांट के सेल वॉल का। अब बोलोगे कि प्लांट में सेल वॉल होता है, इंसान में सेल वॉल होता है, इंसान के सेल में सेल वॉल नहीं होता है। एनिमल के सेल में सेल वॉल नहीं होता है, प्लांट के सेल में सेल वॉल होता है, ठीक है। तो सेलुलोज क्या है? सेलुलोज प्लस हेमीसेलुलोज, ये मेन कंपोनेंट है प्लांट के सेल वॉल का, याद रखिए। और ठीक है, आयोडीन का ड्रॉप डालेंगे ना सेलुलोज में तो ब्लू या ब्लैक कलर का नहीं होगा, कन्वर्ट नहीं होगा, समझे। एक तो सेलुलोज डिस्कस कर लिया। सेकेंड है चिटिन, बहुत फेमस, आपसे सीधा पूछ लेगा फंगाई जो है ना उसका सेल वॉल किस चीज का बना होता है? चिटिन का। और ऑर्थोपोडा का जो सेल, एक जो स्केलेटन होता है, बाहरी खोपड़ी होता है, ठीक है ना, वो किस चीज से बना होता है? चिटिन से। और जैसे हमने अभी अपनी ग्लाइकोजिन की बात की, ग्लाइकोजिन, ग्लाइकोजिन था क्या था? रिजर्व फूड था, रिजर्व ग्लूकोज था, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर रहा था शरीर में स्टोर करने के लिए, जो कि मसल और लीवर में स्टोर होता है। स्टार्च क्या है? स्टार्च ऐसा फूड जो प्लांट के पास है और एक्स्ट्रा फूड है प्लांट के पास, तो स्टोर करेगा किस फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्म में। वहां पे आयोडीन का ड्रॉप डालेंगे तो ब्लू या ब्लैक कलर का हो जाएगा। ग्लाइकोजन क्या है? रिजर्व ग्लाइकोजन, ये एनिमल में, प्लांट में नहीं, एनिमल में, एनिमल, ठीक है। अब क्लियर। तो carbohydrate से जो जो क्वेश्चन बनना चाहिए था यहीं से बनेगा, इसके बाहर बनने का चांसेस, क्योंकि मैं इसको देखो कई बुक से ले लिया हूँ, NCERT जो अभी हम पढ़े हैं, उसके अलावे घटना चक्र और, अ, क्राउन, ठीक है। क्राउन अगर ले ले रहे हैं तो आप समझो लूसेंट भी आई क्या। अब फैट की बात करते हैं, फैट भी इसी तीनों चीज़ से बनता है, बट वहाँ पे ऑक्सीजन का मात्रा एक से कम होता है। जिस तरह एनर्जी रिक्वायरमेंट के लिए 50% के लिए हम carbohydrate पे डिपेंड करते हैं, तो 15 से 20% के लिए किस पे डिपेंड करना पड़ेगा? लिपिड्स पे, यानी फैट पे, ठीक है। फैट जो होता है ना वाटर में नहीं घु-, पिघलता है, बट क्लोरोफॉर्म और अल्कोहल में क्या होता है? पिघल जाता है। फैट वाटर में नहीं पिघलता है, बट क्लोरोफॉर्म और अल्कोहल में पिघल जाता है, ठीक है। इसको स्टोर फूड की तरह यूज किया जाता है और एनर्जी प्रोडक्शन में भी काम होता है। और ये स्टोर कहाँ पे होता है? स्टोर कहाँ पे होता है? एडिपोज टिश्यू में फैट स्टोर होता है, जो हमारा थाई वाला पार्ट हुआ, बैक वाला पार्ट हुआ, जिससे, अ, जो आदमी अगर मोटा होता है ना, बोलता है इसका फैट ज़्यादा हो गया, तो फैट हर जगह स्टोर नहीं होते, मसल्स में स्टोर नहीं होते, आपके एडिपोज टिश्यू में स्टोर हो जाते हैं।
लीवर में स्टोर हो जाते हैं। फैट बॉडी जैसे कैमल का नहीं होता है, कैमल का वो गर्दन वाला पार्ट होता है, इंसान का थाई, हिप, इन जगह स्टोर हो जाता है। तो एडिपोज टिश्यू में स्टोर हो जाता है और फैट बॉडी जो पार्ट है वहाँ पे स्टोर हो जाता है। तो फैट स्टोर कहाँ कहाँ होता है? एडिपोज टिश्यू, लीवर में, और फैट बॉडी जो जो होता है कैमल का, इंसान का थाई, हिप, इन जगह स्टोर हो जाता है। वन ग्राम ऑक्सीडेशन करेंगे तो मैंने बताया था ना, नाइन से ज़्यादा nine kilo calorie energy release होगी। अगर फैट का डाइजेशन किया जाएगा, फैट डाइजेशन होता है तो किस फॉर्म में कन्वर्ट होता है? फैटी एसिड में और ग्लिसरॉल में, इसको एस्टर भी बोलते हैं, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, ठीक है। अब आगे देखिए, ये फैट है, डेराइड फैट जो कि पार्टी, देखो आपसे सिंपल ये पूछ सकते हैं कि बहुत सारे विटामिन हैं, उस उसमें से दो विटामिन होता है ना पानी में पिघल जाता है, सिर्फ और बी और सी। तो विटामिन बी और विटामिन सी वाटर सोल्यूबल है, तो आपको डब्ल्यू बी सी से याद रखना है। बाकी जो है चाहे ए हो, डी हो, ई हो, के हो, ये सब फैट सोल्यूबल है, ये विटामिन फैट में पिघल जाएगा। फैट और क्या काम करता है? शॉक ऑब्जर्वर की तरह काम करता है। शॉक जो आएगा ना आई बॉल पे, गोनाड्स पे, किडनी पे, इसको एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। उसके बाद एक इंसुलेटिंग लेयर की तरह काम करता है, जो सब कैटेनियस फैट जो होते हैं ना, वो इंसुलेटिंग लेयर की तरह काम करता है। दो प्रकार के फैट होते हैं, ध्यान रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन इसे बन सकता है, एनिमल फैट और प्लांट फैट, एनिमल फैट और प्लांट फैट, ठीक है ना। एनिमल फैट ना थोड़ा खराब होता है और प्लांट फैट ना थोड़ा अच्छा होता है। एनिमल फैट में कौन कौन आ गया? मिल्क आ गया, मिल्क के प्रोडक्ट्स आ गए, एग आ गए, ठीक है ना, एक सॉलिड फॉर्म में देखो, और इसको सैचुरेटेड फैटी एसिड बोलते हैं, सैचुरेटेड। और ये क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट होके और हमारे कोरोनरी आर्टरीज में क्या हो जाता है, डिपॉजिट होता जाता है, जिसके कारण मायोकार्डियक इन्फेक्शन होते हैं, यानी हार्ट अटैक हो सकते हैं। इसीलिए इसको कम यूज करना चाहिए। सिंपल समझे। देखो, चाहे एनिमल का फैट जो होता है, मिल्क, मिल्क प्रोडक्ट, एग, ये सॉलिड फॉर्म में होते हैं और ये सैचुरेटेड फैटी एसिड इसके पास होता है, सैचुरेटेड फैटी एसिड ये कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट हो जाके कोरोनरी आर्टरी है ना, उसमें उसमें क्या हो जाता है, डिपॉजिट हो जाता है, जिसके कारण मायोकार्डियक इन्फ्रैक्शन होता है, यानी हार्ट अटैक होता है, इसलिए हमें कम यूज करना चाहिए। प्लांट का फैट जैसे ground nut, coconut, mustard, sunflower, ये लिक्विड फॉर्म में होते हैं, लिक्विड यानी ऑयल के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इसके पास पोली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, इसके पास क्या था, सैचुरेटेड फैटी एसिड, इसका अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है पी यू एफ ए, ये कम हार्मफुल आता है, मेल्टिंग पॉइंट इसका कम होता है, mostly liquid at room temperature. अगर दिक्कत पता है क्या हो जाता है, दिक्कत तब होता है इस प्लांट के प्रोडक्ट को लोग ज़्यादा दिन तक टिकाए रखने के लिए इसको सॉलिड में कन्वर्ट कर देते हैं, वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। अब चलिए अनसैचुरेटेड सैचुरेटेड फैटी एसिड, देखो हम सैचुरेटेड का मतलब समझ, समझ सकते हो, बिल्कुल सिंगल बॉन्ड। अनसैचुरेटेड का मतलब या तो डबल बॉन्ड होगा या तो ट्रिपल बॉन्ड होगा, ऐसे हम बात किए हुए ना। देखो फैटी एसिड है सिंगल बॉन्ड, ये ब्लड के लिपिड लेवल में हेल्प करता है, at least one double bond या ट्रिपल बॉन्ड होता है, इसको मोनो अनसैचुरेटेड बोलेंगे या पोली अनसैचुरेटेड बोलेंगे। मोनो मतलब एक डबल या ट्रिपल बॉन्ड है, एक से ज़्यादा है तो पोली अनसैचुरेटेड बोलेंगे, ठीक है। सैचुरेटेड फैट है ना, हमारे बॉडी को ज़्यादा ज़रूरत नहीं होता क्योंकि बॉडी अपने आप सिंथेसाइज कर लेता है। अनसैचुरेटेड की ज़रूरत होती है क्योंकि बॉडी सिंथेसाइज नहीं कर पाता है। अब कुछ सैचुरेटेड फैटी एसिड जो कि ख़राब है, ठीक है ना, और कुछ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, देखो यहाँ पे देखो जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है जिसमें वो ख़राब है, तो सैचुरेटेड का एग्जांपल ब्यूटेरिक एसिड। सबसे पहले समझो, ये आपसे ये क्वेश्चन पूछेगा, ब्यूटेरिक एसिड बटर में, lauric acid coconut oil, palm kernel oil और ब्रेस्ट मिल्क में मिलता है। मिरिस्टिक एसिड ये काउ के मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट में मिलता है। पाल्मिटिक एसिड बटर में, पाम ऑयल मीट में मिलता है। स्टेरिलिक एसिड मीट और कोकोआ बटर में मिलता है। सम अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है पाल्मिटोलेइक एसिड, ये मैकेडीमिया नट्स में मिलता है। Oleic acid olive and canola oil में मिलता है। और मिरिस्टोइलिक एसिड ये वेल के ब्लबर में मिलता है। लिनोलिक एसिड ये peanut oil, chicken fats, olive oil में मिलता है। लिनोल, लिनोलिक एसिड ये लाइनसीड ऑयल में मिलता है। लिनोइक है और लिनोनिक है, दोनों अलग है। अब देखो ह्यूमन में क्या होता है, linoleic and alpha linoleic acid ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। ये जो फैट होता है ना उसके एक्युमुलेशन को रोकता है ब्लड वेसल्स में, ठीक है ना। इसमें अगर ऑयल सीड मान ले, लाइन सीड की बात करें, ये प्राइमरी एसेंशियल फैटी एसिड है। उसके अलावा एक और एग्जांपल है आर्चियोडोनिक फैटी एसिड, ये poly unsaturated omega six essential fatty acid है। ये लीवर में मिलता है, ब्रेन में मिलता है, ग्रैनुलर और ऑर्गेनिज्म में मिलता है, ठीक है।
तो अब ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। देखो हाइड्रोजेनेशन क्या होता है? हाइड्रोजनेशन, हम अगर अनसैचुरेटेड फैट को अनसैचुरेटेड फैट को सैचुरेटेड फैट में कन्वर्ट करते हैं, यानी लिक्विड को सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं, क्यों? ताकि उसका जो टाइम है ना उसको बचा बढ़ाया जा सके। तो ये खराब, देखो ये प्रोडक्ट ज़्यादा दिन तक टिक जाएगा बट प्रोडक्ट की क्वालिटी खराब हो जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या होता है, लो डेंसिटी लिपिड्स बढ़ेगा और हाई डेंसिटी लिपिड्स घटेगा। हाई डेंसिटी लिपिड का मतलब या तो सेकंड बॉन्ड हो या तो थर्ड बॉन्ड हो, और लो डेंसिटी मतलब single bond. High density lipid heart disease stroke, high risk of developing to diabetes है, डायबिटीज ये डायबिटीज वगैरह हो सकता है। अब हम प्रोटीन की बात करते हैं। देखो सबसे पहले प्रोटीन का नाम किसने यूज किया था? बर्जीलियस ने यूज किया था। किसने किया था? बर्जीलियस ने, ठीक है। मेन हमारे बॉडी का मेन बिल्डिंग ब्लॉक होता है सारे एंजाइम, चाहे कोई ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट होगा, एंटीबॉडीज होगा, ज़्यादा मेजॉरिटी हार्मोन्स होगा, ये सब के सब प्रोटीन ही है। और प्रोटीन किस चीज़ से बना है? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। कुछ कुछ में तो सल्फर और फॉस्फोरस भी होता है, ठीक है। देखो प्रोटीन एक्चुअली बना किससे होता है? बहुत सारे एमिनो एसिड एक साथ मिल जाते हैं ना तो उसे प्रोटीन बनता है। एमिनो एसिड में 20, देखो 20 होते हैं ना एमिनो एसिड, उसमें से 10-20 नेचुरल अकरिंग है, जिसमें से 10 को हम नॉन एसेंशियल बोलते हैं क्योंकि शरीर खुद उसको सिंथेसाइज कर लेता है, तो उसके लिए कोई खाना वाना खाने की जरूरत नहीं होती। 10 एसेंशियल इसलिए बोलते हैं क्योंकि उस वो अलग से लेना पड़ता है उसके लिए खाना। एक क्या होता है protein calorie malnutrition, PCM. PCM क्या होता है? ये दिक्कत है, मतलब ये कोई अगर प्रोटीन की कमी हो गई ना तो इससे बीमारी हो गए। अगर बच्चों में मसल लॉस हो जाता है, लूज हो जाता है, मसल लूज हो जाता है, उसको मैरास्मस बोलते हैं। और क्वासिर कोर क्या होते हैं? जब बच्चों का पेट बाहर नहीं हो जाता और पैर वगैरह हाथ वगैरह बिल्कुल पतला हो जाता है, उसको क्वासिर कोर बोलते हैं। ये सब प्रोटीन की कमी से होता है, ठीक है। अब प्रोटीन का कुछ फंक्शन जिसपे क्वेश्चन आ जाते हैं। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट, हेमोग्लोबिन और एल्ब्यूमिन ये ट्रांसपोर्ट का काम करता है।
उसके बाद हार्मोन्स कौन कौन है? इंसुलिन एंड ग्रोथ हार्मोन, ये हार्मोन्स है। कॉन्ट्रेक्टाइल में कौन कौन है? एक्टिन और मायोसिन। प्रोटेक्टिव में कौन है? फिब्रिन और इम्यूनोग्लोबिन्स और इंटरफेरॉन। उसके बाद एंजाइम में क्या है? हेक्सोकाइनेज और पेप्सिन। स्ट्रक्चरल कौन है? कोलाजिन और इलास्टिन एंड केराटिन। स्टोरेज में कौन है? ओवलब्यूमिन एंड ग्लूटेनिन। ठीक है, ये सब कुछ फंक्शन है। अब विटामिन का जो डिस्कवरी एन आई ल्यूमिन ने किया, नाम किसने दिया? फंक ने दिया। अब विटामिन के बारे में डिस्कस करते हैं। विटामिन ए की साइंटिफिक याद नेम याद रखिए, रेटिनॉल, बी से बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। देखो इसको एक्चुअली साइंटिफिक नेम है थियामीन। क्या है? थियामीन, यार पता नहीं क्यों नहीं दिया, ठीक है, थियामीन। सी से एस्कॉर्बिक एसिड, डी से कैल्सीफेरॉल, ई से टोकोफेरॉल, के से फाइलोक्यूनिन। अब मिलता कहाँ से? विटामिन ए कैरेट से मिलेगा और हरा सब्जी से मिलेगा। थियामिन किससे मिलेगा? एनिमल और डेयरी प्रोडक्ट से, दूध वगैरह से मिलेगा। सी साइट्रस फ्रूट से मिलेगा, बेरीज से मिलेगा, टोमेटो से मिलेगा। साइट्रस फ्रूट मतलब नींबू, आंवला वगैरह से बहुत। कैल्सीफेरॉल मतलब फिश से मिलेगा, एग के यॉक से मिलेगा, बीच वाला होता है, चीज से होगा, पीला वाला पार्ट होता है। विटामिन ई कहाँ से मिलेगा? आलमंड से मिलेगा, पीनट से मिलेगा, सोयाबीन से मिलेगा। उसके बाद विटामिन के किससे? ग्रीन लीफी वेजिटेबल से मिलेगा, पत्तेदार से। फंक्शन क्या है? देखो विटामिन ए से अगर आपका आंख ठीक रहेगा, आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट होगा, ठीक है ना। और जो डिजीज होता है उसको नाइट ब्लाइंडनेस बोलते हैं। कलर ब्लाइंडनेस की बात नहीं, कलर ब्लाइंडनेस एक जेनेटिक डिजीज है, ये फादर मदर से बच्चों को फैलता है। जेनोप्थैल्मिया इसको बोलते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस को। और विटामिन बी की कमी से क्या हो जाती है? एक रोग का नाम है बेरी बेरी, ठीक है, इसको आ, बेरी बेरी याद रखें, इससे मसल और बॉडी वीक हो जाते हैं, बेरी बेरी। विटामिन सी से स्कर्वी होती है और एनीमिया भी हो जाता है। एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, आयरन का फॉर्मेशन करता है। बोन ग्रोथ खराब हो जाता है, रिकेट्स हो जाते हैं और ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। विटामिन ई की कमी से न्यूरोपैथी और एनीमिया, ठीक है, और एंटीऑक्सीडेंट होता है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है हमारे। उसके बाद विटामिन के की कमी से जो ब्लड है ना उसका थक्का जमना होता है। जैसे अगर आपको ब्लड आगे कहीं हाथ उठ कट गया तो थक्का जम जाएगा, हेमरेज डिजीज को बोलते हैं, ठीक है ना, ब्लड हेमरेज नहीं बोलते हैं, उसको बोलते हैं, ठीक है।
और देखो हैमरेज का मतलब क्या होता है, ब्लड क्लॉट करना है, ब्लड क्लॉट ही नहीं हुआ, बहता रहा तो आपको दिक्कत हो जाना। देखो और विटामिन ई की कमी से एक फेमस रोग है जो स्टेरिलिटी हो जाता है, मतलब नपुंसकता आ जाती है उसमें। और ये रिकेट्स जो होता है ना वो बच्चों में होता है, चाइल्ड, चाइल्ड में होता है। ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है, एडल्ट में होता है, एडल्ट, ठीक है, ये थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते हो। रेटिनॉल, थियामीन वगैरह सब देख लिया। नाइट ब्लाइंडनेस, देखो ये दो अलग अलग है, नाइट ब्लाइंडनेस अलग है, जेरोफ्थैल्मिया अलग है, ठीक है ना, मतलब दोनों एक ही चीज़ हो बोल सकते हैं। नाइट ब्लाइंडनेस भी दोनों आंखें से रिलेटेड है। नाइट ब्लाइंडनेस का मतलब है आपको दिखाई नहीं दे रहा है, डीम लाइट है, तो जेरोफ्थैल्मिया का मतलब है आपका कॉर्निया और कॉर्निया थोड़ा सा सूख रहा है, ठीक है ना, कॉर्निया थोड़ा सा सूखा है। अब कुछ मिनरल है, जैसे एक बहुत फेमस है कैल्शियम। कैल्शियम सबसे पहले ये हड्डी के लिए बहुत अच्छा होता है, टीथ के लिए बहुत अच्छा, इम्यून सिस्टम के लिए अच्छा होता है। मिलेगा किससे? Blackberry, blackberry, dates, milk, egg, pomegranate, almonds, wheat और सोयाबीन। सो सोडियम की बात करें तो ब्लड प्रेशर के रेगुलेशन में मदद करता है, ब्लड वॉल्यूम में मदद करता है, और नर्व और मसल सेल है ना, ये अच्छे से फंक्शन करे उसमें मदद करता है, ठीक है ना। Onion, fresh fruit, sweet potato, broccoli, pumpkin seeds, egg, milk, इस समय मदद करता है। आयोडीन की बात करें, इससे हमारा क्या होता है, एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो एक घेघा रोग होता है गोइटर, वो नहीं होता है। उसके बाद हेल्दी हेयर को प्रमोट करता है, नेल्स, स्किन, टीथ, इस सबको, बॉडी बेटर ग्रोथ को कंट्रोल करता है। कहाँ कहाँ से मिल जाता है? सीड फूड से मिल जाएगा, आयोडाइज्ड सॉल्ट, मिल्क, फूड से सब। फॉस्फोरस की बात करें तो फॉस्फोरस और कैल्शियम साथ में जरूरी होता है बोन के फॉर्मेशन के लिए, टीथ के लिए, ये सब। फॉस्फोरस ये भी पैशन फ्रूट से मिलता है, पोमीग्रेनेट से मिलता है, डेट्स, वीफ, ट्यूना, ओट्स, इन सबसे मिलता है। अब देखो वाटर की बात करें, वाटर हमारे बॉडी में 60 टू 60 75% वाटर ये मोस्ट स्टेबल सॉल्वेंट है, फूड के ट्रांसपोर्ट में मदद करता है, ये टेम्परेचर को स्टेबलाइज करता है और हमारे बॉडी से एक्सेस जो वेस्ट वगैरह होते हैं वो हीट निकलता है स्वेटिंग के थ्रू, ठीक है, मतलब बॉडी हीट निकलता है स्वेटिंग के थ्रू, ये याद रखिए। रॉगेज क्या है, ये cellulose constitute roughage in food, ये इनडाइजेस्टेबल पोर्शन होता है हमारे डाइट का, Fruit, vegetable and outer coat जो होता है सीड्स का, उसकी बात करते हैं। और the roughage enable the food to move easily through the intestine से बाहर निकाला जाए। टेस्ट क्या है? स्टार्च का टेस्ट याद रखिएगा। फूड में अगर आयोडीन ड्रॉप डालें ना तो ब्लू और ब्लैक कलर का हो जाता है। अगर प्रोटीन का टेस्ट करना है तो कॉपर सल्फेट का दो ड्रॉप डालो, कॉस्टिक सोडा का दस ड्रॉप डालो तो वायलेट कलर हो जाएगा। फूड आइटम को अगर पेपर से रैप करते हैं, ऑयली पैचेज आ जाते हैं, उसका मतलब उसमें फैट है। तो देखो फैट का भी टेस्ट बता दिया, प्रोटीन का भी टेस्ट बता दिया, स्टार्च का भी टेस्ट बता दिया, ठीक है। अब जो डिजीज वाला है ना वो तो ऑब्वियसली हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो न्यू, Nutritional Requirement वाला पूरा पार्ट हमारा हो गया। इससे बाहर जो क्वेश्चन नहीं आ सकता, इससे बाहर कुछ होगा तो हम वो करेंगे ही ना। आ, क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, एमसीक्यू, उससे हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you, thank you so much.